आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने Phone Me Gboard Kaise Set Karen या फिर अपने Phone Me Gboard Kaise Lagaye. तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर ओपन करिए। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद ऊपर सर्च बार पे क्लिक करिए। उसके बाद टाइप करिए Gboard. Gboard टाइप करने के बाद इसे सर्च करिए। उसके बाद Gboard आएगा, इस पर क्लिक करिए। अब यहाँ से अगर आपके फ़ोन में ये डाउनलोड नहीं है तो Gboard को अपने फ़ोन में डाउनलोड करिए, और अगर आपके फ़ोन में पहले से है तो यहाँ से बाहर आइए। हमारे फ़ोन में पहले से डाउनलोड है तो बाहर आएंगे। वैसे ज़्यादातर फ़ोन में ये पहले से ही डाउनलोड होता है, बट अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो इसे डाउनलोड करिए। उसके बाद अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे आइए। नीचे आकर एडिशनल सेटिंग्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर लैंग्वेजेस एंड इनपुट आएगा, इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद ऐसा पेज आपके सामने आएगा। और अगर सेटिंग्स में ये नहीं मिलेगा आपको तो जब आप सेटिंग्स ओपन करेंगे उसके बाद ऊपर सर्च सेटिंग्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद टाइप करिए इनपुट। इनपुट टाइप करने के बाद यहाँ पर आ रहा है लैंग्वेजेस एंड इनपुट, तो इस पर क्लिक करिए। और इस पर क्लिक करके आप यहाँ पे आ सकते हैं। अब नीचे मैनेज कीबोर्ड आएगा, इस पर क्लिक करिए। अब यहाँ पर Gboard आएगा। अगर आपका ये ऑफ है इस तरीके से तो इस पर क्लिक करिए और इसे ऑन करिए। इसे ऑन करने के बाद बैक आइए और उसके बाद करंट कीबोर्ड आएगा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे Gboard आएगा, Gboard सेलेक्ट करिए। Gboard सेलेक्ट करने के बाद बैक आ जाइए। अब यहाँ पर आपके फ़ोन में देख सकते हैं Gboard सेट हो गया है। तो इस तरीके से अपने Phone Me Gboard चला सकते हैं या फिर Gboard को यूज़ करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।